Hello student, class tenth science का chemistry chemicalreactionsandequation chapter का एनसीईआरटी का हम क्वेश्चन एंड एक्सरसाइज को डिस्कस करेंगे, इसके आंसर्स को। तो इन टेक्स्ट क्वेश्चंस को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले पेज नंबर सिक्स है एनसीईआरटी बुक का question number one, why should a magnesium ribbon be clean before burning in air. तो जब मैग्नीशियम रिबन को हम बर्न करते हैं तो उसे पहले बर्निंग करने से पहले हम क्या करते हैं, क्लीन करते हैं सैंड पेपर से। तो क्यों करते हैं ऐसा? तो इसका रीज़न है, ये magnesium ribbon is clean to remove the protective layer of basic magnesium carbonate. Carbon dioxide या ऑक्सीजन की प्रेजेंस के कारण मैग्नीशियम में क्या लग जाती है, एक प्रोटेक्टिव लेयर लग जाती है। अगर कार्बन डाइऑक्साइड की लेयर लगेगी तो मैग्नीशियम कार्बोनेट बन जाएगा, ठीक है। तो उसको रिमूव करने के लिए उस प्रोटेक्टिव लेयर को उसके सरफेस से, तो हमें क्या करना होता है, इसको सैंड पेपर से क्लीन करना होता है, ठीक है। या फिर ऑक्सीजन के साथ ये क्या हो जाती है, कंबाइन हो जाती है, तो मैग्नीशियम ऑक्साइड की लेयर को या मैग्नीशियम कार्बोनेट की लेयर को, दोनों लेयर्स को हम क्या करते हैं, रिमूव करने के लिए क्या करते हैं, इसे सैंड पेपर से क्लीन करते हैं, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन है आपका, write the balance equation for the following chemical reaction. तो बैलेंस इक्वेशन बनानी है आपको रिएक्शंस में, ये आपको देखो वर्ड्स में गिवन है एंड पहले आपको इसको सिंबल वाइज लाना है एंड then आपको बैलेंस करना है। तो हाइड्रोजन को तो सबको पता है एच टू सिंबल होता है, क्लोरीन सी एल टू होता है एंड एच टू और सी एल टू कंबाइन होके एच सी एल बनाते हैं। और देखो यहाँ पे एच के टू और सी एल के भी टू है, तो इसके आगे टू नंबर लग जाएगा बैलेंस करने के लिए, ठीक है। तो जितने रिएक्टेंट साइड में नंबर ऑफ एटम होंगे एच और सी एल के, उतने ही प्रोडक्ट साइड में भी होने चाहिए। तो इस तरह से हम बैलेंसिंग करते हैं। रीज़न क्यों करते हैं हम बैलेंसिंग, ताकि जो law of conservation of mass है उसे हम क्या कर सके, फुलफिल कर सके। सेकंड इसका है बेरियम क्लोराइड और एल्यूमिनियम सल्फेट। तो बेरियम क्लोराइड का फॉर्मूला सबको बनाना आता होगा, बेरियम बी ए होता है, क्लोरीन क्या होता है, सी एल। तो देखो बेरियम क्लोराइड को जब आप बनाओगे फॉर्मूला तो बी ए, ये तो आपने नाइन्थ क्लास में भी सीखा है, बेरियम और क्लोराइड। अब बेरियम की वैलेंसी कितनी होती है, टू, और क्लोरीन की वैलेंसी होती है वन, तो B A C L two बन जाएगा, है ना। तो ये क्या बन जाएगा, B A C L two, B A पे एक आ जाएगा और सी एल पे टू। ऐसी फिर किससे मिला है, एल्यूमिनियम सल्फेट से। तो एल्यूमिनियम सल्फेट क्या होता है, एल्यूमिनियम ए एल और सल्फेट होता है एस ओ फोर। एल्यूमिनियम की वैलेंसी कितनी होती है, थ्री, और सल्फेट की कितनी होती है, टू। तो क्रॉस कर देना, तो ये बन जाएगा A L two S O four पे कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा ना। इन दोनों को आपने रिएक्ट किया, बेरियम क्लोराइड और एल्यूमिनियम सल्फेट को, तो क्या बना, बेरियम सल्फेट और एल्यूमिनियम क्लोराइड। ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। तो कैसे बनाओगे आप, आप आ, बेरियम के पास तो सल्फेट आ जाएगा, तो बेरियम सल्फेट का फॉर्मूला भी बनाओ, B A S O four, है ना। बी ए में कितना है वैलेंसी टू और सल्फेट में भी टू, तो ये तो कैंसिल हो गया, तो बेरियम सल्फेट क्या बन जाएगा, B A S O four.
फिर ऐसे ही एल्यूमिनियम के साथ क्लोरीन, एल्यूमिनियम क्लोराइड बनाएंगे तो ए एल और सी एल, एल्यूमिनियम की वैलेंसी थ्री, सी एल की वन, तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा ए एल वन और सी एल थ्री, यानी कि A L C L three, है ना। तो ऐसे करके आपको पहले इसके सिंबल आपने जो नाइन्थ क्लास में सीखे हैं वो बनाने हैं, देन आपको इसे वर्ड्स से किस में ले आना है, सिंबल फॉर्म में ले आना है, ठीक है। उसके बाद इसे बैलेंसिंग करनी है। तो देखो बैलेंसिंग करने में आपको देखो बेरियम में यहाँ वन एटम है और यहाँ भी वन है, क्लोरीन के यहाँ टू है और यहाँ क्लोरीन के थ्री है, तो यानी कि यहाँ पे थ्री और यहाँ टू है, तो यहाँ पे थ्री से मल्टीप्लाई कर दो और इसको टू से मल्टीप्लाई कर दो, है ना। तो इससे एल्यूमिनियम डबल हो जाएगा, एल्यूमिनियम डबल यहाँ ऑलरेडी है, बेरियम यहाँ पे देखो ट्रिपल हो गया, तो यहाँ पे भी ट्रिपल करना पड़ेगा, है ना, यहाँ पे क्योंकि ट्रिपल हो गया ना, क्योंकि क्लोरीन तो बैलेंस हो गए सिक्स और यहाँ भी सिक्स, बेरियम यहाँ पे ट्रिपल हो गया तो यहाँ भी ट्रिपल कर दो, तो सल्फेट भी सल्फर भी ट्रिपल हो गया तो यहाँ पे भी ऑलरेडी सल्फर ट्रिपल है, है ना। ऑक्सीजन देखो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व है और इधर भी फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व है, तो सब एटम्स क्या हो गए, बैलेंस हो गए। तो बैलेंस करने के लिए जितने रिएक्टेंट साइड में नंबर ऑफ एटम होंगे बेरियम के, क्लोरीन के, उतने ही प्रोडक्ट साइड में भी होने चाहिए। तो यहाँ पे थ्री यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पे बेरियम में थ्री आ जाएगा और यहाँ एल्यूमिनियम में, ठीक है। तो बैलेंस करने को डिटेल अगर आपको सीखनी है तो चैनल में आपको बैलेंस इक्वेशंस जो है वो वाली वीडियो आप सर्च कर लेना। ऐसी सोडियम है, सोडियम का सिंबल क्या होता है एन ए, एंड वाटर का सिंबल क्या होता है H two O, sodium hydroxide का सिंबल होता है N A O H, sodium और हाइड्रोक्साइड है एन ए ओ एच और हाइड्रोजन एच टू। अब देखो यहाँ पे एच के दो है, यहाँ भी एच के टू थे, बट ऑक्सीजन यहाँ पे देखो हाइड्रोजन यहाँ पे टू और वन भी तो है, यहाँ टू और यहाँ वन है, जबकि यहाँ सिर्फ टू था, तो यानी कि इसको भी टू कर दो तो ये फोर हो गए, तो यहाँ पे टू आगे आ जाएगा। जैसे ऑक्सीजन डबल हो गया तो यहाँ भी ऑक्सीजन डबल हो गया, नाइट्रो सोडियम भी डबल हो गया तो इधर भी डबल कर देना, ठीक है। तो डिटेल में आप इसकी बैलेंस वाली इक्वेशन देखना, बैलेंस इक्वेशन कैसे की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री है एनसीईआरटी का, इसमें भी आपको बैलेंस केमिकल इक्वेशन करनी थी सिंबल्स की फॉर्म में। पहले इसको आपको सिंबल फॉर्म में लाना है। तो देखो बेरियम क्लोराइड को और सोडियम सल्फेट को आपने क्या किया है, इसके इनके सोल्यूशन को वाटर में डाला है, और आपको क्या मिला है, इनसॉल्युबल बेरियम सल्फेट यानी प्रेसिपिटेट मिला है एंड साथ में सोडियम क्लोराइड। तो सबसे पहले बेरियम क्लोराइड का फॉर्मूला बनाओ B A C L two, उसके बाद सोडियम सल्फेट का फॉर्मूला बनाओ N A two S O four. Formula बनाना तो आपको आ गया होगा, एन ए की वैलेंसी कितनी होती है वन और सल्फेट एस ओ फोर की वैलेंसी टू होती है, तो क्रॉस करके N A two S O four बन जाएगा। अभी वाटर में सॉल्यूबल की है तो एक्वस यहाँ पे लिखना पड़ेगा ब्रैकेट में।
देन आपको पता है आयन एक्सचेंज हो जाएंगे, बेरियम के पास सल्फेट आ जाएगा और Na के पास Cl आ जाएगा, double displacement. And barium sulphate तो प्रेसिपिटेट है तो सॉलिड लगाओगे, एंड NaCl तो सोल्यूशन है तो एक्वस लगाओगे। सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH होता है, वाटर है तो एक्वस लगा देना। रिएक्ट किससे किया, हाइड्रोक्लोरिक एसिड सोल्यूशन, तो सोल्यूशन है तो एक्वस लगाना HCl। और produce sodium chloride solution, sodium chloride solution NaCl aqueous solution है ना, and water H2O, H2O कैसा होता है, लिक्विड। तो इस तरीके से आपको इसे वर्ड से सिंबल फॉर्म में लाना है एंड then आपको इसे बैलेंस कर देना है। नेक्स्ट आगे की एनसीईआरटी का पेज नंबर 10 देख लेते हैं। A solution of substance X is used for white washing, name the substance X and write its formula. तो देखो सब्सटेंस एक्स है जो वाइट वॉशिंग में यूज होता है, उस सब्सटेंस एक्स का नेम बताना था आपको और उसका फॉर्मूला बताना था। तो देखिए सब्सटेंस एक्स जो वाइट वॉशिंग में यूज़ होता है इसका नाम पूछा है आपसे और उसका फॉर्मूला पूछा है। तो सब्सटेंस एक्स है हमारा कैल्शियम ऑक्साइड, इसका फॉर्मूला है कैल्शियम सी ए ओ, ठीक है। इसको हम लाइक या क्विक लाइम भी कहते, लाइम या क्विक लाइम भी कहते हैं। तो उसके बाद इसका जो सेकंड पार्ट है उसमें पूछा है write the reaction of the substance X named in above with water. जो भी सब्सटेंस एक्स है उसका वाटर के साथ रिएक्शन पूछा है। तो देखिए कैल्शियम ऑक्साइड को जब हम वाटर के साथ मिक्स करते हैं एच टू ओ, तो कैल्शियम ऑक्साइड होता है सॉलिड और ये होता है लिक्विड, तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन जाता है सॉलिड फॉर्म में। एंड इसको हम, इसका नेम क्या है, स्लेक्ड लाइम। स्लेक्ड लाइम मतलब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और लाइम मतलब कैल्शियम ऑक्साइड। तो कैल्शियम ऑक्साइड वाटर के साथ स्लेक्ड लाइम बनाता है जो कि एक वाइट पाउडर होता है और ये बहुत ही एक्सोथर्मिक रिएक्शन होता है, ठीक है। तो इसको हम चूना भी कहते हैं ना, तो पानी मिलाते हैं तो बहुत हीट निकलती है, तो ये स्लेक्ड लाइम बन जाता है वाइट पाउडर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, why is the double the amount of gas collected in one of the test tube in the electrolysis of water activity, name the gas. तो आपको पता है ना इलेक्ट्रोलिसिस क्या होता है, जहाँ पे एच टू और वाटर का जब हम इलेक्ट्रो वाटर में इलेक्ट्रिसिटी पास करते हैं, वाटर में इलेक्ट्रिसिटी पास करते हैं इलेक्ट्रिसिटी, तो आपको क्या मिलता है, एच टू और ओ टू, है ना। तो एक कैथोड मिलता है एक एनोड में, है ना। तो ये क्या होता है, इलेक्ट्रोलिसिस। यहाँ पे एच के दो है और ओ के दो है, तो यहाँ पे टू आ जाएगा, तो यहाँ पे फोर हो गया, तो ये भी फोर कर दो, तो ये क्या है, इलेक्ट्रोलिसिस। अब यहाँ पे जो एच टू और ओ टू है, एच टू आपको टू पार्ट मिल, टू वॉल्यूम मिलती है और ये तो टू रेशो वन होता है। अब इन्होंने यही पूछा है कि कौन सा जो गैस है जो एक टेस्ट ट्यूब में मिल रहा है वो डबल है, तो डबल कौन सा है, वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन एक, मतलब वॉल्यूम वाइज ये टू रेशो वन होता है, ठीक है। तो डबल कौन सी गैस मिल रही है, हाइड्रोजन गैस। उसके बाद रीज़न पूछा है क्यों मिल रही है डबल, तो because water में जो होता है एच टू ओ के फॉर्मूले में देखो टू पार्ट तो हाइड्रोजन है और वन पार्ट कितना क्या है, ऑक्सीजन है, जिस वजह से ये डबल मिलता है और ऑक्सीजन वन पार्ट मिलता है, ठीक है। तो हाइड्रोजन गैस डबल मिल रही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, page number 13। Why does the colour of copper sulphate solution change when an iron nail is dipped in it? तो जब आप कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में, अ, आयरन नेल डिप करते हो तो कलर चेंज क्यों हो जाता है? देखो, तो अगर हम इस रिएक्शन को देखें तो कॉपर सल्फेट में फॉर्मूला अगर हम बनाएं कॉपर सल्फेट का C U S O four and साथ में यहाँ पे आयरन नेल डिप करें यानी कि एफ ई, तो आपको पता है ना कॉपर और आयरन में कौन रिएक्टिव है ज़्यादा? आयरन रिएक्टिव होती है। तो आयरन अगर रिएक्टिव है तो आयरन क्या करेगी, इसमें से इसके आयन को डिस्प्लेस कर देगी एस ओ फोर को, तो अपने में ले लेगी F E S O four, ठीक है, अ, और साथ में कॉपर सेपरेट हो जाएगा। तो कॉपर सल्फेट और आयरन को जब हम रिएक्ट करते हैं तो आयरन क्योंकि रिएक्टिव है तो कॉपर को उसके आयन से डिस्प्लेस कर देगी, यानी आयन इसके पास चला जाएगा एस ओ फोर, एंड इसकी वैलेंसी भी टू है, इसकी भी टू है, तो टू से टू कैंसिल हो गया, यानी F E S O four इसका फॉर्मूला बन जाएगा और कॉपर सेपरेट हो जाएगा। जब भी कोई रिएक्टिव मेटल हो तो वो कम रिएक्टिव मेटल से आयन को क्या करती है, डिस्प्लेस करती है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है। तो यहाँ पे उन्होंने पूछा है कि कलर चेंज क्यों हुआ, कलर कॉपर सल्फेट का चेंज क्यों हुआ जब आयरन नेल डिप की। तो जब आयरन नेल डिप करी हमने तो ब्लू कलर जो था, इसका पहले ब्लू कलर था कॉपर सल्फेट का, तो ये कैसा हो गया, रेड ब्राउन हो गया कॉपर, ठीक है। तो जो ब्लू कलर है वो आयरन ने क्या करा, डिस्प्लेस कर दिया कॉपर को कॉपर सल्फेट सोल्यूशन से, जिससे जो आयरन सल्फेट सोल्यूशन है ना वो ग्रीन कलर का आया, ठीक है। तो ब्लू से कैसा सोल्यूशन हो गया, ग्रीन कलर का, ओके। अ, समझ आ गया क्यों, क्योंकि आयरन क्योंकि ज़्यादा रिएक्टिव थी, जिसने क्या किया, कम रिएक्टिव मेटल से इसको डिस्प्लेस किया, तो यानी कि कलर ब्लू से कैसा चेंज हो गया, ग्रीन, और कॉपर वापस रेड ब्राउन कलर में मिल जाएगा, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कहते हैं इसको हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का एग्जाम्पल दीजिए। तो यहाँ पे भी तो ये सिर्फ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, डबल डिस्प्लेसमेंट में क्या होगा, इसके पास भी अपना आयन होगा, इसके पास भी अपना आयन होगा, आपस में आयन क्या कर लेंगे, एक्सचेंज कर लेंगे। तो जैसे कि सिल्वर नाइट्रेट सोल्यूशन है, जब हम उसको सोडियम क्लोराइड सोल्यूशन में डालते हैं तो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होता है। तो सिल्वर क्लोराइड का वाइट प्रेसिपिटेट मिलेगा सोडियम नाइट्रेट सोल्यूशन के साथ। तो अगर हम इसका रिएक्शन देखें तो, तो देखिए, अ, सिल्वर नाइट्रेट साथ में एन ए सी एल क्या बनाएगा, इसका देखो एन ए के पास तो इसका वाला आयन आ जाएगा एन ओ थ्री, और ए जी के पास ये वाला आयन आ जाएगा, डिस्प्लेस हो जाएंगे आयन, इसका आयन इस, इसको ये वाला आयन मिल जाएगा और इस ये वाला आयन एन ए को मिल जाएगा, है ना। तो ये जो ए जी सी एल है ये सॉलिड सोल्यूशन से बाहर आ जाएगा, प्रेसिपिटेट बनाएगा, वाइट प्रेसिपिटेट, और N A N O three aqueous solution, ठीक है। ये सब एक्वस में होंगे, बट ये जो है ये प्रेसिपिटेट फॉर्म में होगा। तो जब अब आपस में आयन का एक्सचेंज हो तो वो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा था क्वेश्चन नंबर थ्री में, आइडेंटिफाई करना है the substance that are oxidise and the substance that are reduced in the following reaction. तो देखो ऑक्सीडाइज और रिड्यूस कौन कौन हुआ है, तो ऑक्सीडाइज मतलब जिसमें से ऑक्सीजन, जिसमें ऑक्सीजन ऐड हुआ है, और रिड्यूस कौन होता है जिसमें से ऑक्सीजन हटा होगा, है ना। ऐसे ही उल्टा अगर हाइड्रोजन के केस में बोले तो जिसमें हाइड्रोजन हटे वो ऑक्सीडाइज होगा और जिसमें हाइड्रोजन ऐड हो वो क्या होता है, रिड्यूस होता है। तो अगर हम इसको देखें एन ए, एन ए पहले एन ए है और अब बाद में क्या बन गया एन ए ओ, यानी कि सोडियम ऑक्साइड बन गया, यानी कि इसमें ऑक्सीजन ऐड हो गई ना। अगर आपका एन ए और ओ टू था और यहाँ पे एन ए ओ बन गया, तो अगर हम इसको देखें तो एन ए में क्या हुआ है, एन ए में ऑक्सीजन, अगर एन ए को देखें तो एन ए एन ए ओ में चेंज हो गया ना, तो यानी कि एडिशन हुआ है ना ऑक्सीजन का, और एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, जब भी एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हो तो हम उसे बोलते हैं ऑक्सीडाइज हुआ है, ठीक है। तो यहाँ लेफ्ट हैंड साइड वाला आंसर होगा, राइट हैंड साइड वाला आंसर नहीं होगा। तो एन ए क्या हुआ है, ऑक्सीडाइज हुआ है। तो आपको पूछा है सब्सटेंस ऑक्सीडाइज कौन हुआ है, तो ऑक्सीडाइज कौन हुआ है, एन ए, ठीक है। तो फर्स्ट वाले में हमसे पूछा था ऑक्सीडाइज कौन हुआ है, तो एन ए। और अगर एक चीज़ ऑक्सीडाइज हुई है, अगर एक चीज़ ऑक्सीडाइज हुई है तो ये ऑक्सीजन क्या हुई है, रिड्यूस हुई है, ठीक है। देखो ओ टू था ना, अब सिंगल ओ आ गया, तो यहाँ पे एक ओ बचा, यहाँ दो थे। तो ऑक्सीजन की बात करें तो ऑक्सीजन क्या हुआ है, रिड्यूस हुआ है, क्योंकि ऑक्सीजन कम हो गया, ऑक्सीजन कम हुआ तो यानी कि ये रिड्यूस हुआ है। तो सब्सटेंस रिड्यूस कौन होगा, ऑक्सीजन, क्योंकि टू थे और एक हो गया, है ना। तो अगर एक ऑक्सीडाइज हुआ तो दूसरा क्या हुआ होगा, रिड्यूस हुआ होगा। नेक्स्ट इसका सेकंड पार्ट देखेंगे, कॉपर ऑक्साइड और हाइड्रोजन ने क्या बना दिया, कॉपर और साथ में वाटर। तो यहाँ पे भी हम अगर देखें तो कॉपर ऑक्साइड है, फिर हाइड्रोजन है, देन कॉपर और वाटर आ गया। तो देखो कॉपर ऑक्साइड से कॉपर में चेंज हो गया, यानी कि ऑक्सीजन हट, पहले था अब हट गया, तो ऑक्सीजन के, ऑक्सीजन के जाने को नहीं, मतलब माइनस का मतलब जाना, रिमूवल, तो ऑक्सीजन के जाने को हम क्या कहते हैं, रिडक्शन, है ना। ऑक्सीजन के आने को ऑक्सीडेशन कहते हैं, ऑक्सीडाइज हुआ है ऑक्सीडेशन कहेंगे, ठीक है, ऑक्सीडेशन। तो ऑक्सीडेशन किसका हुआ है, ऑक्सीडेशन किसका हुआ है, ऑक्सीडेशन, ठीक है, एन ए का। तो एन ए ऑक्सीडाइज हुआ था और ये रिड्यूस हुआ था। अब यहाँ पे तो ऑक्सीजन हटा है ना, यहाँ ऑक्सीजन था अब हट गया, तो यानी रिडक्शन हुआ है, ऑक्सीजन का हटना रिडक्शन होता है। और यहाँ पे देखो हाइड्रोजन है और हाइड्रोजन में क्या हुआ, ऑक्सीजन आ गया ना, ऑक्सीजन आ गया, पहले हाइड्रोजन था वाटर बन गया, तो यहाँ पे ऑक्सीजन का क्या हुआ है, एडिशन हुआ है। एडिशन का मतलब ऑक्सीडेशन।
तो यानी कि अगर हम सब्सटेंस ऑक्सीडाइज की बात करें, ऑक्सीडाइज की, तो यहाँ वाली साइड कुछ नहीं होती, ये होती है आंसर। तो ऑक्सीडाइज तो ये हुआ है ना, और रिडक्शन किसका हुआ है, इसका हुआ है। तो ऑक्सीडाइज में तो ऑक्सीडेशन जिसका हुआ यानी ये ऑक्सीडाइज हुआ है। और रिड्यूस पूछा था आपसे, तो रिड्यूस कौन हुआ है, ये ऑक्सीजन हट गया ना, तो यानी ये रिड्यूस हुआ है। रिडक्शन जिसका हुआ वही तो रिड्यूस हुआ। और अगर आपसे पूछते हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन है, तो जो रिड्यूस हुआ है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, और जो ऑक्सीडाइज हुआ है वो रिड्यूसिंग एजेंट होता है, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो ये पूछा नहीं है बट ये एक्स्ट्रा है। ऑक्सीडाइज जिसमें से जिसमें ऑक्सीजन आ गया, यानी इसमें ऑक्सीजन जिसमें से चला गया नहीं वो रिड्यूस हुआ है ये, ठीक है। तो इसके आंसर ऑक्सीडाइज एन ए और रिड्यूस कौन हुआ, ओ टू, ठीक है। ऐसी दूसरे वाले में ऑक्सीडाइज कौन हुआ, एच टू, और रिड्यूस कौन हुआ, कॉपर ऑक्साइड। आगे के क्वेश्चन देख लेते हैं फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन पेज के। लेड ऑक्स लेड ऑक्साइड और कार्बन रिएक्ट करेंगे तो लेड और कार्बन डाइऑक्साइड बनाएँगे, ठीक, यानी कि लेड का ऑक्सीजन कार्बन के पास आ गया, कार्बन डाइऑक्साइड बन गया। अब आपको पूछा है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछी है, तो लेड रिड्यूस हुआ है, देखो लेड में ऑक्सीजन थी, अब लेड में से हट गई, तो यानी रिड्यूस हुआ है ना, ये तो ट्रू है आपकी। तो इन्होंने इनकरेक्ट पूछी है, एक minute, lead getting reduce, oxygen हट गई ना, तो देखिए मैंने अभी आपको बताया लेड ऑक्साइड है और यहाँ लेड में चेंज हो गया, तो यहाँ से ऑक्सीजन हटा है ना, तो लेड थोड़ी ना ऑक्सीडाइज, जब ऑक्सीजन हटता है तो क्या होता है, रिड्यूस होता है, यानी ये रिड्यूस हुआ है ना, बट ये लेड थोड़ी ना, ये तो लेड ऑक्साइड है, तो यहाँ ने इन्होंने तो लेड बोला है, तो लेड ऑक्साइड रिड्यूस हुआ है, बात सही है, रिड्यूस हुआ है, बट लेड ऑक्साइड हुआ है ना रिड्यूस, तो लेड थोड़ी ना हुआ है। तो यहाँ पे ये फॉल्स स्टेटमेंट है, इनकरेक्ट है, ये वाली इनकरेक्ट है। उसके बाद देखो कार्बन पहले सिंगल था, अब ऑक्सीजन ऐड हो गई, यानी कि कार्बन क्या हुआ है, ऑक्सीडाइज हुआ है, यानी कार्बन पहले ऑक्सीजन नहीं थी अब आ गई है, तो यानी कार्बन क्या हुआ है, ऑक्सीडाइज हुआ है। इधर वाली साइड को थोड़ी ना कुछ भी कहते हैं हम, इधर वाली साइड को कहेंगे या तो रिड्यूस हुआ या या ऑक्सीडाइज हुआ है। तो कार्बन देखो कार्बन कार्बन में ऑक्सीजन आ गई है, तो यानी कि ये ऑक्सीडाइज हुआ है, तो कार्बन ऑक्सीडाइज हुआ है ना कि कार्बन डाइऑक्साइड। तो इन्होंने तो कार्बन डाइऑक्साइड बोला है ना कि कार्बन डाइऑक्साइड क्या हुआ है, ऑक्सीडाइज। यहाँ वाले में थोड़ी ना कुछ भी होता है ना, तो ऑक्सीडाइज होगा ना रिड्यूस होगा इस साइड वाले को, इस साइड वाला ही ऑक्सीडाइज और रिड्यूस होता है। तो ये तो रिड्यूस हुआ है क्योंकि ऑक्सीजन हट गया, तो ये लेड ऑक्साइड रिड्यूस हुआ है ये, ये करेक्ट है आपकी, है ना। और कार्बन ऑक्सीडाइज हुआ, ये भी करेक्ट है, बट ये इनकरेक्ट है। लेड थोड़ी ना रिड्यूस हुआ है, कार्बन डाइऑक्साइड थोड़ी ना ऑक्सीडाइज हुई है, यहाँ की साइड को थोड़ी ना हम बोलते हैं, इधर की साइड को बोलते हैं। तो यानी कि ये फर्स्ट एंड सेकंड वाली आपकी इनकरेक्ट है, इनकरेक्ट पूछिए आपसे, तो ए एंड बी इनकरेक्ट है आंसर। नेक्स्ट देखेंगे F E two O three plus aluminium A L two O three और एफ ई। तो देखो F E two O three मतलब आयरन ऑक्साइड, एल्यूमिनियम के साथ एल्यूमिनियम ऑक्साइड और आयरन बनाता है, ये तो पता है। अब देखो एल्यूमिनियम क्योंकि ज़्यादा रिएक्टिव है इसलिए तो इसने ऑक्सीजन को क्या करा, ऑक्सीजन आयरन को डिस्प्लेस कर दिया ना, यानी कि आयरन को अलग कर दिया क्योंकि ज़्यादा रिएक्टिव है। तो ये हमारे को दिख रहा है कि इसके पास इसका आयन था, इसके पास नहीं था, इसने क्या किया, इसने इसका आयन ले लिया, तो यानी कि ये ये तो सिंगल डिस्प्लेसमेंट है ना, जब ये इसमें से अपने इसका आयन ले ले तो ये क्या होती है, डिस्प्लेसमेंट। तो यहाँ पे ही डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। डबल डिस्प्लेसमेंट तब होता जब इसके पास भी अपना आयन होता, इसके पास भी होता, और ये इसका ले लेता और ये इसका ले लेता, तो ये तो सिर्फ डिस्प्लेसमेंट है, डबल डिस्प्लेसमेंट नहीं है। तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, what happens when dilute hydrochloric acid is added to iron fillings, tick the correct. क्या होगा जब डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड में हम आयरन फिलिंग्स को डालेंगे? तो देखो आयरन फिलिंग्स क्या होती है आपकी, एफ ई और H C L. H C L में हमने क्या किया, आयरन फिलिंग्स को ऐड किया, तो होगा क्या, देखो आयरन क्योंकि ज़्यादा रिएक्टिव है ना हाइड्रोजन से, रिएक्टिविटी सीरीज आपको याद करनी पड़ेगी, तो आयरन क्या करेगी, सी एल को अपने में ले डिस्प्लेस कर देगी, एफ ई, एफ ई की वैलेंसी टू, तो F E C L, F E C L three बना देगी। तो जब भी डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड को हम आयरन के साथ ऐड करेंगे, रिएक्ट करेंगे, तो आयरन क्योंकि रिएक्टिव है तो ये एच को डिस्प्लेस कर देगी और सी एल अपने में ले लेगी, तो आयरन क्लोराइड यानी कि एफ ई की वैलेंसी टू, सी एल की वन, तो क्रॉस कर देना, तो F E C L two बना देगी और साथ में हाइड्रोजन गैस अलग हो जाएगी, है ना, क्योंकि ये ज़्यादा रिएक्टिव है इसलिए इसने आयरन को डिस्प्लेस किया है। तो यहाँ पे पूछा हाइड्रोजन गैस और आयरन क्लोराइड प्रोड्यूस होगा, तो करेक्ट है, हाइड्रोजन गैस और आयरन क्लोराइड बन रहा है ना। दूसरा ऑप्शन दिया था chlorine gas and iron hydroxide बनेगा, नहीं, यहाँ तो क्लोरीन गैस थोड़ा ना बनेगी। नो रिएक्शन टेक प्लेस हो, होगा रिएक्शन, हाँ अगर ये कम रिएक्टिव होती है हाइड्रोजन से रिएक्टिविटी सीरीज में तो नहीं होता रिएक्शन, जैसे कॉपर होती तो नहीं होता रिएक्शन, बट यहाँ तो आयरन है रिएक्टिव है तो ये रिएक्शन होगा, ये भी फॉल्स है। Iron salt and water produce, iron salt तो बना है बट वाटर थोड़ा ना बना है, वो हाइड्रोजन गैस बनी है। जब भी हाइड्रोजन क्लोराइड या हाइड्रोजन कोई भी एसिड में से कोई मेटल होगी जो रिएक्टिव होगी तो वो क्या करती है, हाइड्रोजन गैस बनाती है। तो यानी फर्स्ट पार्ट आपका इसका करेक्ट है, hydrogen gas and iron chloride produce होंगे।
उसके बाद बैलेंस केमिकल इक्वेशन क्या होती है और केमिकल इक्वेशन को बैलेंस करना क्यों ज़रूरी है। तो केमिकल इक्वेशन जिसके पास इक्वल नंबर ऑफ एटम हो डिफरेंट एलिमेंट के रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट में, यानी कि जितने एटम जिंक के रिएक्टेंट साइड में उतने यहाँ पे प्रोडक्ट साइड में भी होने चाहिए। ऐसी हाइड्रोजन के यहाँ टू एटम है ना, तो रिएक्टेंट साइड में तो प्रोडक्ट साइड में भी इसके इतने ही एटम होने चाहिए। तो जब हम बोले कि एक केमिकल रिएक्शन जिसमें इक्वल नंबर ऑफ एटम हो, एलिमेंट अलग अलग एलिमेंट्स के रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट में इक्वल नंबर ऑफ एटम हो, तो उसको हम बैलेंस केमिकल इक्वेशन कहते हैं। इसका एग्जाम्पल ये है। अब इन्होंने बोला क्यों करना चाहिए केमिकल इक्वेशन को बैलेंस, तो देखिए इक्वेशन को आ, ये इन्होंने शो किया कि जिंक के यहाँ भी वन एटम है, इस साइड भी वन एटम है, हाइड्रोजन के इस साइड टू एटम है, इधर भी टू एटम है, सल्फर के इधर एक एटम है, यहाँ भी एक एटम है, ऑक्सीजन के यहाँ फोर एटम है, यहाँ भी फोर एटम है, है ना। तो ये बैलेंस केमिकल इक्वेशन है। अब रीज़न क्यों करना चाहिए balance, the chemical equations are balance to satisfy the law of conservation of mass, ताकि law of conservation of mass satisfy हो, यानी कि रिएक्टेंट साइड का टोटल मास प्रोडक्ट साइड के टोटल मास के क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। So the total mass of all the element present in product of chemical reaction should be equal to the total mass of all the element present in the reactant. अगर ये एटम बैलेंस नहीं होते तो ये लॉ फेल हो जाता ना, तो ये लॉ तो लगना चाहिए कि रिएक्टेंट साइड का मास यहाँ प्रोडक्ट साइड के मास के क्या होगा, इक्वल होगा, इसलिए इन एटम्स के नंबर क्या होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आपको केमिकल इक्वेशंस को पहले वर्ड से सिंबल फॉर्म में लाना है एंड then इनको बैलेंस करना है। तो देखो हाइड्रोजन गैस एच टू होती है, नाइट्रोजन एन टू होती है, एच टू और एन टू को मिलाते तो एन एच थ्री अमोनिया बनती है। अब आप इसको बैलेंस कीजिए, एच में टू है ना, और जबकि यहाँ थ्री है तो यहाँ पे टू और यहाँ थ्री आ जाएगा, ताकि सिक्स सिक्स दोनों में बैलेंस हो। अब ये नाइट्रोजन टू हो गई तो यहाँ तो ऑलरेडी टू है। अब दूसरा hydrogen sulphide gas H two S होती है, है ना, हाइड्रोजन सल्फाइड देखो ऐसे बनाते हैं एच और एस, एच की एस की वैलेंसी टू, हाइड्रोजन की वन, तो क्रॉस कर दो तो एच टू एस बन जाएगा। और साथ में ऑक्सीजन, वन का मतलब ऑक्सीजन होता है वो टू, और वाटर बनेगा एच टू ओ और सल्फर डाइऑक्साइड बनेगा। उसके बाद बैलेंस कर दीजिए। देखो यहाँ पे एच के पहले अगर बैलेंस नहीं था तो एच के टू थे, इधर भी टू थे, ऑक्सीजन के यहाँ टू थे, यहाँ लेकिन टू और वन थ्री थे, तो यहाँ पे डबल करना है ताकि यहाँ देखो यहाँ टू, ये तो पहले नहीं था ना नंबर, ये तो ये था नंबर टू और यहाँ वन है तो थ्री है ना, और जबकि यहाँ पे ओके कितने हैं, टू है, तो हमें थ्री को बैलेंस करने के लिए यहाँ थ्री ऑक्सीजन देने पड़ेंगे ताकि सिक्स हो, और इधर टू है तो इधर भी टू दिए तो फोर हुए और टू यहाँ एक्स्ट्रा और देने पड़ेंगे, ठीक है। तो बैलेंसिंग डिटेल में आप बैलेंस वाली इक्वेशन में देख लेना। बाकी तो ये सिंपल फॉर्म को आपको, सॉरी वर्ड्स को आपको सिंपल फॉर्म में लाना है। Barium chloride B A C L two, aluminium sulphate A L two S O four three, साथ में क्या बन जाएगा ion exchange A L C L three, और ये तो मैंने अभी ऊपर कराया बेरियम सल्फेट बन जाएगा और बैलेंस कर देना। पोटेशियम मतलब के होता है, वाटर के साथ रिएक्ट करोगे तो के ओ एच बन जाएगा और एच टू अलग हो जाएगा। <coughs> फिर बैलेंस कर लेना।
क्वेश्चन नंबर सिक्स भी यही है आपका बैलेंस द इक्वेशन ये हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। इसको मैं डिटेल में आपको सिखाऊंगी कि कैसे इक्वेशंस को बैलेंस किया जाता है। ठीक है, वीडियो को शेयर ज़रूर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने टेंथ के बोर्ड एग्ज़ाम की रिवीजन करने के लिए एंड क्वेश्चंस मैथ्स के लिए आप चैनल से जुड़े रहिए एंड वीडियो को शेयर ज़रूर करना और बैलेंसिंग को हम नेक्स्ट पार्ट में सीखते हैं।